हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू फार्मसी नोट्स ग्लास इस वीडियो में हम साइज रिडेक्शन के बारें करेंगे अगर अभी तक आपने अमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लें और बैल अकन को भी प्रैस कर दें ताकि जो भी वीडियो पहला तफनेश देखते हैं दोस कुरू ट्रॉट्स अर यूजिली तफी नेचर विचर हाई वाटर कंटेंट और और फाइबर्स प्रोब्लम्स आर ठेज इंटर साइज रिडेक्शन ऑफ शॉफ्ट बट तफ सब्सक्राइब तफ सब्सक्राइब तफ सब्सक्राइब अग हैं हाड सब्सक्राइब हैं सब्सक्राइब तफ सब्सक्राइब करना इजी होता है इसलिए साइज रिडेक्शन के प्रोसेश को मैटेर्स की हाडनेश विए अफेक्ट करती है थर्ड स्टिकनेश स्टिकी सब्सक्राइब तफ रेजिनस और गमी निचर दियर्फोर दूरिग द्रॉचेश ओफ साइज रिडेक्शन का प्रोसेश होता है तो यह स्टिकी सब्सक्राइब कर सकते हैं कि grinding या shift surfaces जो होते हैं मिलके वहाँ पे वो stick कर सकते हैं जो कि material को small pieces में brick करने में difficulty रा सकते हैं fourth point moisture content the process of particle size reduction is also affected by the moisture present in the material which affects difficult physical properties of the substance like stickness, toughness और hardness अगर material में moisture present है तो इसे भी particle size reduction का process affect हो सकता है जो कि affect कर सकता है different physical properties जो कि substance की different physical properties को affect कर सकता है जैसे कि stickness, toughness और hardness fifth point softening temperature during the process of size reduction the material with a wax like property becomes soft because the temperature of the meat rises to a large extent this condition can be avoided by dropping down the temperature of the milk with the help of a cooling jacket size reduction के दोरान इस material की well select property होती है वो काफी soft हो जाता है क्योंकि milk का temperature होता है वो काफी बढ़ जाता है इस condition को अबएड भी क्या जा सकता है milk के temperature को कम करके जो की cooling jacket की मदद सिख्या जाता है I hope friends की ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो friends अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें अमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने friends के साथ भी सेट कीजिएगा ताकि उनको भी इसका फायदा हो और friends अगर आपके कोई queries हो तो वो comment box में जरू लिखेगा